गोगामेड़ी के हत्यारों को पुलिस ने पकड़ लिया है। दोनों आरोपी शूटर्स नितिन फौजी और रोहित राठौड़ को पुलिस ने शनिवार रात चंडीगढ़ से गिरफ्तार किया। दोनों शूटर्स के साथ एक सहयोगी को भी गिरफ्तार किया गया। आरोपियों को दबोचने के लिए राजस्थान एसआईटी और दिल्ली स्पेशल सेल ने ज्वाइंट ऑपरेशन चलाया था। पुलिस ने बताया कि ये हत्याकांड रोहित गोदारा के इशारे पर हुआ है। मास्टरमाइंड वीरेंद्र चारण की प्लानिंग पर दोनों शूटर्स ने गोगामेड़ी को मारा था। इनमें से एक शूटर की गोगामेड़ी से रंजिश थी। रोहित गोदारा क्यों गोगामेड़ी को मरवाना चाहता था, इसके पीछे की कहानी भी साफ हो गई है। चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं अदिति शाह और आप देख रहे हैं न्यूज़ नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। इस पूरी कार्रवाई को अंजाम देने वाली Jaipur police commissioner Biju George Joseph ने हत्याकांड की इनसाइड स्टोरी बताई है। Police commissioner Biju George Joseph ने बताया है कि पकड़े गए दोनों शूटर्स हरियाणा के महेंद्रगढ़ का नितिन फौजी और राजस्थान में नागौर जिले के रोहित राठौर हत्याकांड के बाद गैंगस्टर रोहित गोदारा के टच में थे। वहीं इनके हैंडलर वीरेंद्र चारण ने इनको लॉजिस्टिक, हथियार और रुपए तक मुहैया कराए थे। कहां भागना है, कैसे भागना है, इसका पूरा डायरेक्शन रोहित गोदारा से मिल रहा था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों शूटर्स ने दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच के सामने भी बड़ा खुलासा किया है। दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच की टीम के इंस्पेक्टर राकेश शर्मा ने बताया कि आनंदपाल एनकाउंटर के बाद sukhdev singh gogamedi ने ही पूरे आंदोलन की अगुवाई की थी, लेकिन इसके बाद से बदली परिस्थितियों में उन पर रुपए लेने के कई आरोप लगे। इसके साथ उसकी लॉरेंस गैंग के साथ अनबन शुरू हो गई थी। हालांकि अभी पूरा खुलासा जयपुर पुलिस के पूछताछ करने के बाद ही होगा। एक चौंकाने वाली बात यह सामने आई है कि रोहित राठौड़ की गोगामेड़ी से निजी दुश्मनी थी। इसी के चलते वो गोगामेड़ी के मर्डर के लिए तैयार हो गया। 7 साल पहले जयपुर के वैशाली नगर थाने में रोहित पर राजपूत समाज की एक नाबालिग लड़की के अपहरण और रेप करने का मुकदमा दर्ज हुआ था। इस मामले में नाबालिग के पिता की मदद गोगामेड़ी ने ही की थी। रोहित को इसी मामले में जेल काटनी पड़ी थी। इस केस के सिलसिले में उस पर घर वालों को काफी पैसे खर्च करने पड़े थे। साथ ही बहन की शादी के लिए उसका जयपुर स्थित मकान भी गिरवी रखना पड़ा था। इसी वजह से वो गोगामेड़ी को अपना दुश्मन मानता था। जयपुर जेल में रहने के दौरान ही रोहित राठौड़ की जान पहचान लॉरेंस गैंग के वीरेंद्र चारण से हो गई थी। उसी ने वीरेंद्र को इस हत्याकांड के लिए तैयार किया था। चारण ने हत्या की पूरी प्लानिंग की। इसके बाद इस काम के लिए शूटर खोजे गए और उन्हें हथियार मुहैया कराया गया। इसके बाद हत्या को कैसे अंजाम देना है उसकी स्क्रिप्ट भी लिखी गई। फिर शूटर के तौर पर नितिन फौजी को काम खत्म करने का जिम्मा सौंपा गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक नितिन फौजी को इस काम के बदले कनाडा का फर्जी पासपोर्ट और वीजा देने का वादा किया गया था, जिसके बाद वो हत्या करने के लिए तैयार हो गया था।
बताया जा रहा है कि गिरफ्तारी के बाद आरोपी नितिन फौजी पुलिस के सामने टूट पड़ा और उसने कबूल किया कि राजस्थान के मोस्ट वांटेड और अत्याधुनिक हथियार डीलर रोहित गोदारा और वीरेंद्र चारण द्वारा उसका इस्तेमाल किया गया था। बता दें कि राजस्थान की राजधानी जयपुर में 5 दिसंबर को गोगामेड़ी की हत्या उसी के घर में कर दी गई थी। शूटर शादी का कार्ड देने के बहाने गोगामेड़ी से मिलने आया था और फिर हत्या कर फरार हो गया था। फिलहाल पुलिस ने दो आरोपी शूटर्स को गिरफ्तार किया है और आरोपियों का एक सहयोगी भी गिरफ्तार किया गया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शुक्रिया।